स्मेह सिंदु की में लेहरों में रहती होई खोई आउम शांती ये दुनिया बेहद का ड्रामा है यहां हर आत्मा का एक दूसरे से बिलकुल पार्ट भेन्न है परंतु इनसान न दुनियावी ड्रामा देखने का अट्रेक्शन तो होता ही है परंतु इस रिष्टी रंगमंच में भी खुद के किरदार को भूल कर दूसरे के किरदार को देखने की आदत वो क्या कर रहे है वो क्यूं कर रहे है उनको ऐसे नहीं ऐसा करना चाहिए यह जो आदते है यह जाती नहीं है जिसे हम दूसरे शब्दों में कहते हैं दूसरों को देखना यह कहेंगे परदर्शन करना परदोशों को देखना परचिंतन करना तो यह आदते बहुत पुरानी द्वापर युगी है जो जाती नहीं है और इस कारण मनुष्य आत्मा कहीं बारी अपने कैरेक्टर से अलग कारे करने लगती है वो एक्ट नहीं करती रियाक्ट करने लगती है और उसके कारण हम बहुत सारी भूले कर देते हैं जोकि खुद को भूल जाते हैं दूसरों के करमों को इधर-धर की बातों को ज्यादा याद करते हैं इसलिए बाबा बार बार ड्रामा का पाठ हमें पक्का कराते हैं याद रखें इस रिष्टी रंग मंच है और हमें बस फोकस करना है अपने किरदार पर और अगर याद करना है और फॉलो करना है और देखना है तो किवल एक बाबा को किसी और को नहीं नंबर वन में जाना है तो नंबर वन किरदार अदा करने वाले प्रमा बाबा को देखना है शिव बाबा को देखना है तो आज की मुल्ली में भी बाबा ड्रामा का ये पाठ हमें पक्का कराते हैं आज है 29 मार्च 2024, बाबा के मधुर महवाख्य हैं, मीठे बच्चे, विचार सागर मन्थन करने की आदत डालो, एक आंत में सुभा सुभा विचार सागर मन्थन करो, तो अने एक नई नई पॉइंट बुद्धी में आएंगी, ये तरीका अपना कर देखो, बहुत बुद्ध पॉइंट्स पुद्धी में आएंगी, प्रश्न है, बच्चों को अपनी अवस्था फर्स्ट क्लास बनानी है, तो किन-किन बातों का सदा ध्यान रहे, चाहते हैं न, स्टेज हमारी फर्स्ट क्लास बन जाए, किन बातों का ध्यान रखेंगे, उत्तर है पहला, एक बाप जो सुनाते हैं, वही सुनो, बाकि इस दुनिया का कुछ भी नहीं सुनो, दुसरा, संग की संभाल रखो, जो अच्छी रीती पढ़ते हैं, धालना करते हैं, उनका ही संग करो, तो अवस्था फर्स्ट क्लास हो जाएगी, कई बच्चों की अवस्था को देख, बाबा को खयाल आता, क्या, कि ड्रामा में कुछ परिवर्तन हो जाए, इनका भी पाट अच्छा हो जाए, ऐसे बाबा को भावना आती, परन तो फिर कहते, यह भी राजधानी स्थापन हो रही है, राजधानी बन रही हैं न, सारे रा अथी में फिर, आउम शांते, एक ही बेहद का बाप, एक है हद का बाप, बॉडिली फादर, रेक है बेहद का बाप, आत्माओं का पिता, बेहद के बच्चों को बैट समझाते हैं, वह पढ़ाते हैं, सब पढ़ रहे हैं, बकि मनुष्य जो कुछ पढ़ते हैं, सुनते है वह तुमको सुनना, पढ़ना कुछ भी नहीं है तुनियावी ज्ञान नहीं पढ़ना सुनना क्योंकि यह तो समझ गए हो एक ही यह इश्वरिय पढ़ाई है बाकी सारी जिस्मानी पढ़ाई है, दुनियावी पढ़ाई है जो अभी तुम्हें पढ़नी है तुमको सिर्फ एक इश्वर से ही पढ़ना है बाप जो पढ़ाए, सिखाए, ओरली पढ़ना है वह तो अनेक प्रकार की किताब लिखते हैं जो सारी दुनिया पढ़ती है कितनी धेर किताबे पढ़ते होंगे काउंट भी नहीं कर सकते ना, इतनी किताबे सिर्फ तुम बच्चे ही कहते हो, एक से ही सुनो और वही औरों को सुनाओ चोंकि उनसे जो कुछ सुनेंगे, उसमें ही कल्याण है बाकि धेर किताबे हैं, नई-नई निकलती रहती हैं तुम जानते हो, राइटियस तो एक बाप ही सुनाते हैं बाकि सब रॉंक क्या सुनाएंगे, दुनिया की बाते शन भंगवर बाते, आज नहीं तो कल खत्म हो जाने वाली बाते जिस्म की बाते और बाबा सुनाते हैं रूह की बाते, सुप्रीम रूह की बाते संपूर्ण सृष्टी के आधी मध्यान्त की बाते इतनी उची बातों के सामने ये सब तो कुछ भी नहीं है, निरर्थक है, है न, परिवर्तन शील बाते हैं तो बबा कहते हैं कि तुम जानते हो कि राइटियस्ट तो एक बाप ही सुनाते हैं, बस उनसे ही सुनना है बाप तो बच्चों को बहुत थोड़ा समझाते हैं, उसको डिटेल में समझा कर फिर भी एक ही बात पर आ जाते हैं थोड़ा से समझाते हैं, फिर उसका विस्तार करते हैं, फिर उसके बात दुबारा सार पर आ जाते हैं भल मनमनाभव अक्षर बाबा राइट कहते हैं, परन्तो बाबा ने ऐसे कहा नहीं है, यद भी बाबा कहते हैं कि ये जो शब्द है गीता का मनमनाभव राइट है, परन्तो एक्चुली में ऐसे बाबा ने कहा नहीं है, बाबा कोई संस्कृत में थोड़ी न समझाते हैं, बा याकि उस शब्द को जथार्थ और उसी तरह नहीं बोला बाबा ने, बाबा ने तो हिंदी में स्पष्ट बोला है, तो बाबा कहते हैं कि बलमनमना, भव अक्षर बाबा राय्ट कहते हैं, पर दो बाबा ने ऐसे कहा हैं, बाब तो कहते हैं, अपने को आत्मा समझो, मुझे बाब को याद करो और स्रिष्टी के आदी मध्यांत का ज्यान जो सुनाता हूँ वह धारण करो। बाबा ये कहते हैं, यह भी तुम जानते हो, हम जो देवता बनते हैं, वही फिर वृध्धी को पाते हैं। बच्चों को मूल वतन भी याद है, फिर नई दुनिया भी याद है, पहले है उचे ते उचा बाब, फिर यह नई दुनिया, जिसमें यह लक्ष्मी नारायन उचे ते उच राज्ये करने वाले हैं। चित्र तो जरूर चाहिए, तो वह बाकी निशानी रह गई है। पिक्चर्स यही तो निशानी रह गई हैं, देवी देवताओं की, बाकी गोण धारनाएं तो सब खतम हो गई हैं। यही एक चित्र है, राम का भी है, परन्तु राम राज्ये को हैवन नहीं कहेंगे। है ना, वो पूरा हैवन नहीं है आधा है। वह है ही सामी, अब ओच ते ओच बाप पढ़ा रहे हैं। इसमें किताब आधी की कोई जरूरत नहीं है। यह किताब आधी कुछ भी चलनी नहीं है। भले लिटरेशर में इतनी सारी बुक्स मिलती हैं, बाकी यह ऐसा नहीं है, आगे पर अमपरा चलती आएंगे। जो दूसरे जनम में पढ़ सकें, ऐसा नहीं है। यह पढ़ाई इस जनम के लिए ही है। यह अमर कथा भी है। हम क्या सुन रहे हैं? यह अमर नात बाबा की अमर कथा। और हम सब हैं पारवतियां। सब सुन रहे हैं, इसे लिए बिलकुल नहीं सोना है। क्योंकि हमें अमर पुरी में जाना है न। नर से नारायन बनने की शिक्षा भी ब दुनिया के लिए बच्चे 84 के चक्र को भी जान गए हैं, ये पढ़ाई का समय है, बुद्धी में मन्थन चलना चाहिए, तुमको औरों को भी पढ़ाना है, सवेरे उठ विचार सागर मन्थन करना है, सवेरे ही विचार सागर मन्थन अच्छा होता है, जो समझाने वाले होंगे, उन्हों का ही मन्थन होगा, टॉपिक्स, पॉइंट साधी निकलती है, भक्ति की बातें जन्म जन्मांतर सुनी, यह ज्यान जन्म जन्मांतर नहीं सुनेंगे, यह बाप एक बार सुनाते हैं, फिर यह नॉलेज, तुमको भी भूल जाती है, जिनको सुनाया, उनको भी भूल जाती है, भक्ति मार्ग की कितनी किताबे हैं, कितनी सारी किताबे, अकाउंट भी नहीं कर सकते हैं, विलायत से भी आती हैं, यह सब खत्म होने वाली हैं, सत्युग में कोई किताबे अगरा होती नहीं है, तो यह सारी किताबे यहीं खत्म हो जाएंगे, सत्युग में तो कोई किताब आदी की दरकार नहीं यह सब है कल्युगी सामगरी तो फिर इसको तो खतम हो नहीं होगा न यहाँ जो कुछ तुम देखते हो जो जो देखते हो क्या-क्या देखते हैं हॉस्पिटल, जेल, जज आदी वहाँ कुछ भी नहीं होगे कुछ भी नहीं होगे कोई विवार ही नहीं होगा तो हॉस्पिटल का क्या करेंगे है न कोई गलत कामी नहीं करेगा तो जेल का क्या करेंगे है न किसी कापस में लडाई जगडा ही नहीं होगा तो जज क्या करेगा तो इसलिए वहाँ ये सब कुछ है ही नहीं वह दुनिया ही दूसरी होगी बिलकुल आलाग इस दुनिया से एक्दम कंट्रास्ट है दुनिया तो यही है पर नई और पुरानी में फर्क तो जरूर होगा ना आप अपने आपको यह देख लो जब छोटा बेबी थे तो हम कैसे दिखते थे और अभी कैसे दिखते हैं नई और पुरानी में तो बहुत अंतर होता है कोई कपड़ा नया लेकर आते हैं फिर जो पराना हो जाता है तो फिर दुनों में कितना अंतर हो जाता है वैसे ही दुनिया तो वही है परन्तो नई और पुरानी में, फर्क तो होगा न, उनको कहा जाता है स्वर्ग, वही दुनिया फिर नर्ग बनती है, मुख से कहते हैं, फलाना स्वर्ग वासी हुआ, सन्यासी के लिए कहेंगे, ब्रह्म में लीन हुआ, निर्वान गया, परन्तो निर्वान में कोई जाता नहीं है, तुम जानते हो यह रोद्र माला कैसे बनी है, रोंड माला भी है, विश्नु की राजधानी की माला बनती है, तो एक है रोद्र माला उपर परमधाम में, फिर नीचे आत्माय आती है, वो आ जाती है रोंड माला में, विश्नु की म यह माला के राज को तुम बच्ची ही जानते हो, नमबरवार पढ़ाई अनुसार ही माला में पिरोये जाते हैं, जैसे जैसे पढ़ेंगे बाबा की बात, बाबा की श्रीमत, धारन करेंगे, उसी अनुसार फिर नमबर मिलेंगे, पहले पहले यह निश्चे चाहिए, क्या नि पढ़ाई है, तब ही तो पढ़ेंगे, है ना, पढ़ाने वाला कौन, ग्यान सागर खुदा कर ग्यान दे रहे हैं, इस पर निश्चे है तो पढ़ाई पढ़ेंगे, नहीं है तो फिर बिलकुल ऐसे ही लेंगे, जैसे कि बस चलो सुनना ही है, तब कहते हैं कि वह सुप्री सुप्रीम बाप और सुप्रीम शिक्षक भी है, तुम्हारी बुद्धी में जो नौलेज है, वही औरों को देनी है, आप समान बनाना है, विचार सागर मन्थन करना है, अखबारें भी सवेरें निकलती हैं, मौर्णिंग में आती है न, नियूसपेपर, अभी तो इवनिंग नियूसपेपर भी निकल चुका है, पर तुम्हारी जैनली तो क्या होता है, मौर्णिंग में आती है एक बारें, वह कॉमन बात है, यह तो एक एक बात लाखों रुपए की है, कोई अच्छी तरहा समझते है, कोई कम समझते है, समझने और समझाने के अनुसार ही फिर नई दुनिया में बद मिलता है, विचार सागर मन्थन करने में बड़ा एकांत चाहिए, रामतीर्थ के लिए बताते हैं, स्वामी रामतीर्थ हो कर गए हैं तो उनके लिए बताते हैं, जब लिखता था, चेले को कहा, दो माइल दूर हो जाओ, नहीं तो वाइब्रेशन आएगा इतना ध्यान रखते थे, ताकि किसी के भी वाइब्रेशन्स का प्रभाव भी, उनकी जो लिख रहे हैं, उस पर ना पड़े तो इसे लिए अगर हमें बाबा के ज्यान का मन्थन करना है, तो बिलकुल एकांत में जाकर करना चाहिए तुम अब पॉफेक्ट बन रहे हो, सारी दुनिया की है डिफेक्टड बुद्धे तुम इस पढ़ाई से यह है लक्षमी नारायन बनते हो कितनी उच पढ़ाई है, परन्तु नंबरवार बिठा नहीं सकते पिछाडी में बैठने से फंक हो जाएंगे घुटका खाएंगे वायुमंडल खराब करेंगे यू तो लौ कहता है नंबरवार बिठाना चाहिए परन्तु इन सब बातों को गोड जाने, गोड की गोथरी जाने, क्यों नहीं बिठाते क्या कारण है शिववाबा जाने, ब्रह्मा बाबा जाने इसका भी कारण है इसलिए ऐसा अलावनी करते की नंबरवार बिठाएं अवस्थान उसार बिठाएं, नहीं यह है बहुत उच नॉलेज तुम्हारी अलग-अलग क्लास तो नहीं कर सकते जैसे दुनिया में होती है न वास्तव में तुमको क्लास में इस तरह बैठना चाहिए, कैसे जो अंग-अंग से ना लगे, वाइब्रेशन एक दूसरे के इफेक्ट ना करे माइक पर तो दूर भी वास सुन सकते हो बाब कहते हैं इस दुनिया का तुम और कुछ भी ना सुनो ना पढ़ो अब चाहते हैं, बिल्कुल डिटैज हो जाए सारी दुनिया से अलग हो जाए नए युग में जी रहे है तो नए युग की वाइब्रेशन्स अलग होने चाहिए हमारे अंदर कुछ भी पुरानी दुनिया का ना जाए फिल्कुल अलग हो जाए तो बाबा कहते हैं कि उस दुनिया का ना कुछ सुनो ना पढ़ो उन्हों का संग भी ना करो जो अच्छी तरह पढ़ते हैं उनका ही संग करना चाहिए तो ये जो परहेज है ना ये बहुत जरूरी है हम जितना परहेज से चल पाते हैं उतना हमारी अवस्था उची हो जाती है नहीं तो पढ़ते भी जाते हैं फिर परहेज नहीं करते हैं तो उसका effect है हमारी आंतरिक सिती पर पढ़ता है जहां अच्छी service है जोसे museum आदी है तो वहां बहुत तीखी और योग-युक्त बच्चियां चाहिए तो सेवा करनी है ना तो तीखी बच्चियां होंगी योग-युक्त होंगी तो अच्छी सेवा होगी यह भी बाप समझाते हैं ड्रामा बना हुआ है कभी-कभी बाबा सोचते कुछ ड्रामा में change हो जाए पर तो change हो नहीं सकता क्योंकि ready-made है ना बना-बनाया ड्रामा है as it is repeat हो रहा है यह बना-बनाया खेल है बच्चों की अवस्था को देख खयाल आता है कि कुछ change हो जाए क्या ऐसे-ऐसे स्वर्ग में चलेंगे कहीं अवस्थाओं को देख कर बाबा को लगता है कि ऐसे-ऐसे भी स्वर्ग में चलेंगे कहीं बच्चों को देख कर फिर खयाल आता है क्या आता है घ्यान से बाबा अपने को बिल्कुल set कर लेते हैं Actually में बाबा को तो खयाल आता है, परन तो बच्चों के खयाल आतों को दूर करने के लिए बाबा इस तरीके से समझानी देते हैं, कि फिर बाबा को खयाल आता है, स्वर्ग में तो सारी राजधानी चाहिए ना, कोई दास दासियां चंडाल आदी भी होंगे, ड्रामा में कुछ चेंज नहीं हो सकती, भगवानुवाच यह ड्रामा बना हुआ है, इसलिए बस यह सूच कर बिलकुल फुल स्टॉप लगा देना चाहिए, यह इसका किरदार है, यह इसका पार्ट है, बजा रहा है, तो ना क्योशन साइमन में, ना मन में कुछ आश्चरे की बातें आएं, इसलिए बिलकुल फुल स्टॉप, इसको मैं भी चेंज नहीं कर सकता हूँ, भगवान के उपर तो कोई भी है नहीं, तो जब भगवान ही नहीं बदल सकते, तो हम कौन होते हैं बदलने वाले, मनुष्य तो कह देते हैं, भगवान क्या नहीं कर सकता, परन्तु, भगवान खुद कहता है, मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ, कर सकते हैं बाबा ड्रामा में चेंज नहीं कर सकते हैं यह बना बनाया खेल है विखन पढ़ते हैं कुछ भी नहीं कर सकते ड्रामा में नूंध है मैं क्या कर सकता हूं बहुत बच्चियां पुकारती हैं हमको नंगन होने से बच्चाओ अब बाप क्या करेंगे, यह साब किताब है तो बाबा भी क्या कर सकते हैं न, ड्रामा में नूंद है, बाप सिर्फ कह देंगे ड्रामा की भावी, यह तो बना बनाया ड्रामा है, ऐसे मत समझो भगवान की भावी, नई, भगवान के हाथ में होता, तो समझो कोई अनन्य शरी पीर छोड़ देते हैं, उनको भी बच्चा लेते हैं, अगर बाबा के हाथ में होता तो मरने नहीं देते न, दुखोने नहीं देते, ऐसे बहुतों को संशे आता है, भगवान पढ़ाते हैं, अगर भगवान के बच्चे हैं, तो क्या भगवान भी अपने बच्चों को नहीं बचा सकते, बाबा के पास सबके वाइब्रेशन आते हैं, बहुत उलाना देते हैं, कहते हैं, ऐसे साधू लोग तो किसके प्राणों को बचा सकते हैं, प्राण फिर से आ जाते हैं, चिता से भी उड़ जाते हैं, ऐसी बहुत सारी घटनाए होती हैं, फिर कहेंगे ईश्वर लोटा दिया, काल ले गया, उस पर प्रभु ने रहम किया, ऐसे से कहानिया बताते हैं, तो सत्यवान सावित्री की भी कहानी बताते हैं, बाब समझाते हैं, जो कुछ ड्रामा में नोंद है, वही होता है, बाब कुछ भी, बाब भी कुछ नहीं कर सकता इसके अंदर, इसको कहा जाता है ड्रामा की भावी ड्रामा का अक्षर तुम जानते हो वह कहेंगे जो कुछ होना था हुआ ये अक्षर हम जानते हैं और हम ही बोलते हैं ड्रामा की भावी बाकी दुनिया वाले कहते हैं कि जो होना था वो हो गया है ना फिक्र काहे का कहते हैं न बनी बनाई बन रही अब कुछ बननी ना ही तुमको बाबा कहते हैं बेफिक्र बनाते हैं ड्रामा का ज्यान आत्मा को बेफिक्र बनाता है टंशन फ्री जादा मत सोचो चुकि वही होना है जो ड्रामा में नोंद है पुरुशार्थ करते हैं परन्तु फिर जो कु आवी समझ कर स्विकार करते हैं, टेंशन करने से कोई ड्रामा थोड़ी न बदल जाएगा, परिशान होने से, ये किसी के प्रतिवी कल्प चलाने से, उर्टा हमारा ही रोल खराब होगा, हमारे ही तन पर, मन पर एफेक्ट आएगा, इसलिए बाबा कहते हैं, वह कहेंगे जो क कुछ होता है, ड्रामा ही समझो, आत्मा ने शरीर छोड जाकर दूसरा पार्ट बचाया, सिंपल है न, अनादी पार्ट को तुम कैसे फेर सकते हो, ओ ड्रामा जो अनादी काल से चल रहा है, as it is, हम क्या उसे बदल सकते हैं, भल अभी थोड़ी कच्ची अवस्था है, थोड जो अवस्था internally, वो अभी कच्ची है, अभी ड्रामा का पार्ट पक्का नहीं हुआ है, अगर ड्रामा का पार्ट पक्का हो जाए तो हलचल ना आए, न, तो बबा कहते हैं, परन्तु भावी कुछ कर नहीं सकती, लोग भल क्या क्या भी कहें, परन्तु हमारी बुद्धी मे ड्रामा का राज है, कुछ भी कहते रहें, लेकिन हमें ड्रामा का पार्ट पक्का है, वबा कहते हैं, पार्ट बजाना है, फिक्र की बात नहीं, जब तक कच्ची अवस्था है, थोड़ी बहुत लहराती है, तब तक अंदर कुछ न कुछ चलता रहता है, लहराती है, इस सम तुम सब पढ़ रहे हो सब पढ़ रहे है तुम सब देहधारी हो मैं एक विदेही हूँ सब देहधारीयों को सिख लाता हूँ बाप समझाते है कोई-कोई समय तुम बच्चों को फिर यह ब्रम्भा भी बैट समझाते है यह बाप का पार्ट और प्रजापिता ब्रह्मा का पाट wonderful है ऐसा नहीं है मुर्ली सारी की सारी शिव बाबा सुनाते हैं बीच बीच में दो आत्माई बैठी तो फिर बीच में ब्रह्मा बाबा भी लौकिक रीती से examples देते हैं लौकिक example कोई शिव बाबा थोड़ी न देते हैं जैसे स्वामी रामती रथ जी का example दिया तो वो ब्रह्मा बाबा देते हैं तो इसलिए दोनों आत्माई हमें बढ़ाती हैं तो बाबा कहते हैं कि कोई-कोई समय तुम बच्चों को फिर यह ब्रह्मा भी बैठ समझाते हैं यह बाब का पाठ और प्रजापिता ब्रह्मा का पाठ wonderful है यह बाब विचार सागर मन्थन कर तुमको सुनाते रहते हैं विचार सागर मन्थन ब्रह्मा बाबा की आत्मा करती है कितनी wonderful knowledge है कितनी बुद्धी चलानी पढ़ती है बाबा का विचार सागर मन्थन सुबह को चलता है अब ब्रह्मा बाबा अपने example दे रहे है कि वो कब चलाते हैं यह सब कुछ तुमको भी ऐसा बनना है जैसा teacher तुमको कैसा बनना है जैसा teacher है हमारा तुमको भी ऐसा बनना है जैसा teacher फिर भी फर्क तो जरूर रहता है ना टीचर और स्टूडेंट में जो स्टूडेंट टीचर को देखकर टीचर बनते हैं उन दोनों में अंतर तो होता है ना टीचर स्टूडेंट को कभी सौ मार्क्स नहीं देंगे कुछ कम देंगे वह है उचे ते उचा हम है देहधारी शिव बाबा तो 100% है तो उतना जादा 100% तो कोई student नहीं बनेगा थोड़ा सा तो कम फरक तो आई जाएगा as it is ग्यान बिलकुल आत्मा में स्विकार नहीं होता है यहना बिलकुल उन्तपात को पूरी तरह धारण नहीं कर पाती है आत्मा तो नंबर वार इसी हिसाब से बनते है तो अगर शिव बाबा 100% है तो उतने जासे माक्स तो नहीं मिल सकते तो बाबा कहते है थोड़ा कम देते है तो बाबा मिसल 100% कैसे बनेंगे क्योंकि हम तो देधारी है शिव बाबा तो विदे ही है तो इसलिए बाबा कहते है वो तो है उचे तो उचा हम है देधारी तो बाबा मिसल 100% माक्स 100% कैसे बनेंगे यह बड़ी गुहे बाते है practical बात है वो यही है कि जितनी शिव बाबा की आत्मा में पूरा ज्ञान है, गुण है, शक्तियां है, as it is आत्मा में नहीं आ सकती है, कोई तो सुन कर धारण करते हैं, खुशी होती है, कोई-कोई कहते हैं, बाबा के तो एक ही वानी चलती है, आना समझने ही बाते हैं इन रहस्यों को, repetition होती है, अब कोई नए-नए बच्चे आते हैं, तो मुझे पहली पॉइंट उठानी पड़ती है, समझना चाहिए न ये बात, कोई नए पॉइंट भी निकल आती है, और उको समझानी के लिए, बच्चों को फिर भी, बाब को मदद करनी पड़ती है, मैग्जीन निकालते हैं, कल्प पहले भी ऐसा लिखा होगा, जो कुछ लिखते हैं कल्प पहले मिसल, अगर अखबार निकाले, तो उस पर बहुत ध्यान देना पड़े, ऐसी कोई बात ना हो, जो मनुष्य पढ़कर नाराज हो जाएं, तो बहुत ध्यान देना पड़ता है, आप यदि कोई मैग्जीन निकालते हो, कोई नियूस्पेपर निकालते हो, कुछ भी शब्दावली ऐसी नहीं होनी चाहिए, जिससे किसी को भी आहत पहुँचे, कोई नाराज हो जाए, इसलिए बहुत सोच समझ कर लिखना चाहिए, तो इसलिए बबाबा कहते हैं, मैगजीन तु तुम पढ़ते हो, कोई कच्ची पकी बात होगी, कहेंगे, अब तक संपूर्ण नहीं बने है, आक्यूरेट सूलहा कला संपूर्ण बनने में, समय तो लगता है, अगर बात अच्छी तरह समझा नहीं बाते, तो इस समझा जाता है, कि अभी तक अपनी स्टेज जो है, वो संपूर्ण नहीं बनी है, अभी तो टाइम है, अभी तो बहुत सर्विस करनी है, बहुत प्रज्जा बनानी है, यह भी बाप ने समझाया है, अनेक प्रकार की माक्स है, कोई निमित है, बहुतों को ज्यान लेने के लिए प्रबंध करते है, तो उनको भी फल मिल जाता है, कोई अरेंज्चमेंट करते है, कोई गीता पाटशाला खोलते है, कुछ धन से सहयोग करते है, तो उनको भी फल तो मिलता है ना, अब तो पुरानी दुनिया ही खत्म होनी है, यहां है अल्पकाल का सुक, बिमारी आदी तो सबको होती है, बाबा सब बातों का अनुभवी है, दुनिया की बाते भी समझाते हैं, बाबा ने कहा था, अखबार वो मैगजीन में वन्डरफुल बाते लिखो, जो समझें कि ब्रह्मा कुमारियों ने यह बात बिलकुल ठीक लिखी है, यह लडाई पाँच हजार वर्ष पहले हूबहू लगी थी, कैसे यह आकर समझो, तुम्हारा नाम भी होगा, मनुष्य सुनकर खुश भी होंगे, इस सब चीजें होंगी और हो रही हैं, अभी हम प्रैक्टिकली देख रहे हैं, बहुत बड़ी बात है, परन्तो जब किसकी बुद्धी में बैठे, जो लिखते हैं, मैगजीन में, नियूस पेपर में जो लिखते हैं, उनको फिर समझाना भी है, समझाना नहीं आता होगा, इसलिए फिर लिखते भी नहीं, इसलिए बाबा चाहते हैं, जो बाबा का ज्यान है, वो हम अलग-अलग माध्यम से आत्माओं तक पहुँचाएं, अच्छा, हम रुखानी बच्चों की रुखानी बाब तादा को, गुट मॉर्निंग, नमस्ते, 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 धालना के लिए मुख्य सार पहला, एक बाब जो सुनाते वो पढ़ाते हैं, वही सुनो वो पढ़ो, इस बात का पुरा ध्यान रखेंगे, बाकि कुछ भी पढ़ने, सुनने की धरकार नहीं, संग की बहुत-बहुत संभाल रखो, सवेरे सवेरे, एक आंत में बैट, विचार सागर मन्थन करो, प्रमबाबा जैसे करते, पैसे करो, दुसरा, ड्रामा की भावी निश्चित बनी हुई है, इसलिए सदा, बे फिक्र रहो, टैंशन की जरूरत नहीं है, कुछ टैंशन लेने की जरूरत नहीं है, बिलकुल एजी रहो, बिलकुल निश्चिन्त, हैना, सब टैंशन से मुक्त, किसी भी बात में संशे मत उठाओ, लोग भल क्या भी कहेंगे, लेकिन तुम ड्रामा पर अटल रहो, वर्दान है, एथौरटी बन, समय पर सर्वशक्तियों को, कारे में लगाने वाले, मास्टर सर्वशक्तिवान भवा, मास्टर सर्वशक्तिवान कैसे बनेंगे, हैना, जब एथौरटी, एथौरटी बहुत बड़ी सीट है, तो एथौरटी बनकर, हैना, समय पर सर्वशक्तियों को, कारे में लगाएंगे, इंपॉर्टन यह नहीं, कि सर्वशक्तियां है, उससे इंपॉर्टन यह है, कि उन्हें समय पर कारे में लगाना, जब जिस शक्ति की जरूरत हो, तब उस शक्ति का प्रयूग हम कर पाएं, तब हमें अथौरटी कहेंगे, और तब हमें इस टाइटल मिलेगा, कि हम मास्टर सर्वशक्तिवान हैं, तो सर्वशक्तिवान बाप द्वारा, जो सर्वशक्तियां प्राप्त हैं, वह जैसी परिस्थिती, जैसा समय और जिस विधी से, आप कारे में लगाने चाहो, वैसे ही रूप से, यह शक्तियां आपके सहयोगी बन सकती हैं, इन शक्तियों को, वह प्रभुवर्दान को, जिस रूप में चाहो, वह रूप धारण कर सकती हैं, अभी-अभी शीतलता के रूप में, अभी-अभी जलाने के रूप में, सिर्फ समय पर कारे में लगाने की अथौरटी बनो, यह सर्वशक्तियां तो, आप मास्टर सर्वशक्तिवान की सेवाधारी हैं, बस अथौरटी बनो, ऐसे पावर्फुल बनो, जो परिस्थिती प्रमाण, समिप्रमाण, हर शक्ति को प्रयोग कर सको, स्लोगन है, स्वप और शार्थ, वविश्व कल्यान के कारे में, जहां हिम्मत है, वहाँ सफलता हुई पड़ी है, सफलता पाने के लिए, सबसे जरूरी है हिम्मत, तो चाहे वो, स्वप और शार्थ की बात हो, या विश्व कल्यान की बात हो, दोनों में सफलता पानी है, तो हिम्मत तो रखनी पड़ेगी, उसके बगैर कुछ नहीं होगा, तो आज विशेश क्या हुमवग करेंगे, सरा दिन ड्रामा का पाठ पक्का रखेंगे, हर एक आत्मा का, अपना निश्चित किरदार है, उसको देखकर डगमगाएंगे नहीं, हैना बाबा पर निश्चित रखेंगे, और इस भावी पर निश्चित रखेंगे, कि जो हो रा है, उसमें मेरा और सबका कल्याण छिपा है, इसलिए ना घबराएंगे, ना प्रश्चित बनेंगे, अपनी अवस्था को मजबूत करेंगे, और सारा दिन ड्रामा पर खड़े होकर, बिल्कुल निश्चित बन जाएंगे, ड्रामा पर निश्चे हमें निश्चित बनाता है, चा, ओम शांती, देते चलें, प्यार देते चलें, प्यार प्रभु का लुचाते चलें, देते चलें, प्यार देते चलें, प्यार प्रभु का लुचाते चलें, दीप राहों में चलने लगेंगे, जीवन सभी के समरने लगेंगे, देते चलें, देते चलें, प्यार देते चलें, क्यार प्रभू का लोटाते चले निर्मल सी मुस्कानों से जगशी कल हो जाएगा सेह भरे तो बोलों से पक्थर पानी हो जाएगा इश्वर की पहचान बने प्यार प्रभू का लोटाते चले इश्वर की पहचान बने प्यार प्रभू का लोटाते चले दीप राहों में चलने लगेंगे जीवन सभिल के सवरने लगेंगे देते चले प्यार देते चले प्यार प्रभू का लोटाते चले साया करने वाले बादल सिर पर धूप संभाले हैं खीच के बेखारे जल से मधुर में बरसाए हैं साया करने वाले बादल सिर पर दूप संभाले हैं सुख सागर की सुख सागर की लहरे बने प्यार प्रभू का लोटाते चले सुख सागर की लहरे बने प्यार प्रभू का लोटाते चले दीप राहों में चलने लगेंगे जीवन सभी के सवरने लगेंगे देते चले प्यार देते चले प्यार प्रभू का लोटाते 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 चले